Dear students, now we are going to study Spearman rank order correlation coefficient. इससे पहले हमने पियर्सन आर कोरिलेशन कोफिशिएंट को स्टडी किया है, तो आइए देखते हैं इसमें और उसमें क्या फ़र्क है और ये कब इस्तेमाल करते हैं हम या इसको कब हम यूज़ करते हैं। तो जो Spearman R rank order correlation coefficient है is actually the non parametric version of the Pearson R. Pearson R जो है वो एक पैरामेट्रिक टेस्ट है और जो Spearman rank order correlation coefficient है ये एक नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट है। Spearman rank order correlation coefficient के लिए आपको डाटा रैंक्ड में ऑब्जर्वेशंस में चाहिए होता है, जबकि पियर्सन आर में आपका डेटा जो है दोनों वेरिएबल्स वो कंटिन्यूस शेप में मेज़र हुए होते हैं। दोनों में लीनियर रिलेशनशिप होना चाहिए, यानी स्पीयरमैन हो या पियर्सन हो, दोनों में हम देखते हैं कि ये दोनों टेस्ट जो है वो लीनियर रिलेशनशिप को चेक करते हैं और दोनों में पेयर्ड ऑब्जर्वेशन होती है, यानी एक ही इंडिविजुअल की दो डिफरेंट वेरिएबल्स के ऊपर हम रीडिंग्स लेते हैं, यानी एक्स और वाई के ऊपर। इसका जो फार्मूला है वो है जो है आर एस भी इसको हम कहते हैं, पी भी इसको लिखते हैं ऐसे, one minus six summation D square divided by N into N square minus one. तो इसको मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर हमारे पास मार्क्स हैं दो सब्जेक्ट्स में, सोशियोलॉजी में और साइकोलॉजी में, तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम इनको अगर रैंक में कर लें तो वो कुछ यूँ होंगे कि जो हाईएस्ट मार्क्स हैं उनको हम ग्रेड वन करेंगे और जो लोएस्ट है उनको हम ग्रेड टेन करेंगे सोशियोलॉजी में। और इसी तरह हम देखें जो हाईएस्ट मार्क हैं साइकोलॉजी में उनको रैंक वन करेंगे और जो लोएस्ट मार्क हैं उनको हम जो है लीस्ट रैंक करेंगे। तो इस तरह रैंक करने के बाद हम क्या करते हैं, इनका डिफरेंस निकाल लेते हैं, यानी एक्स रैंक्ड और वाई रैंक्ड में जो डिफरेंस है नाइन माइनस फोर फाइव, और फिर इसका डी स्क्वायर ले लेते हैं ट्वेंटी फाइव। तो जब हमारे पास समेशन डी स्क्वायर आ जाता है, जो टोटल वैल्यू आ जाएगी, तो उसको हम इस फॉर्मूले में जो है one minus six summation D square into N into N square minus one के साथ हमारा ये स्पेयरमैन रो निकल आता है, आर एस को जिसको कहा जाता है। तो ये तो मैंने आपको इसका स्टेटिस्टिकल प्रोसीजर बता दिया। अब हम देखते हैं कि हम जो है इसको कैसे कंडक्ट करेंगे एस पी एस एस में। तो यहाँ पे आप देखें कि यही मैंने ये data set S P S S file में खोला है, एनालाइज में गए, कोरिलेट में बाईवेरिएट में आए और बाईवेरिएट में आने के बाद हमने जो रैंक्ड किया हुआ है उसको यहाँ पे ले आए। बाय डिफ़ॉल्ट पियर्सन सेलेक्ट होता है, पर हमने स्पेयरमैन चेक करना है, तो हम स्पेयरमैन को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर ये देखें इन दोनों के रैंक्स के दरमियान जो रिलेशनशिप है वो पॉइंट सेवन फाइव फाइव है। तो Spearman rank order correlation की भी वैल्यू ज़ीरो से वन तक होती है और इसकी पॉजिटिव हो वैल्यू तो इसका मतलब है डायरेक्ट रिलेशनशिप है या पॉजिटिव रिलेशनशिप है, और अगर इसकी वैल्यू नेगेटिव हो तो इसका रिलेशनशिप जो है वो इन्वर्स रिलेशनशिप है। इसके साथ साथ हम जैसे पियर्सन आर में स्ट्रेंथ को इंडिकेट करते थे कि अगर रिलेशन आर की वैल्यू पॉइंट ज़ीरो वन से लेकर पॉइंट ज़ीरो थ्री तक आई है तो वो वीक है या मॉडरेट है, और पॉइंट फाइव से लेकर पॉइंट सिक्स तक आई है तो वो मॉडरेट टू स्ट्रॉन्ग है, और उससे ऊपर आई है तो स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप है। तो इस केस में जो relationship statistically significant positively strong relationship है, और ये जो पी वैल्यू है टू स्टार मींस ये पॉइंट ज़ीरो वन, इसकी P value is less than point zero one, तो इन दोनों के दरमियान रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है। तो ये हमने देख लिया है कि कैसे हम जो है अपना Spearman rank order correlation coefficient compute करते हैं। नेक्स्ट मॉड्यूल में हम इसकी एस पी एस एस के ऊपर एक्सरसाइज भी करेंगे।